Hello guys, how are you all? I hope everyone is enjoying their life. और गाइस उम्मीद करूंगा आप सब अच्छे होंगे, सुरक्षित होंगे। गाइस बहुत बहुत स्वागत है एक बार फिर से हमारे इस इंट्राडे सीरीज की वीडियोस में। और गाइस जैसा कि आपको पता है, हम यहाँ पे डेली शेयर करते हैं दो बेस्ट स्टॉक जो कि हो सकते हैं दूसरे दिन के लिए इंट्राडे के लिए बहुत ही खास, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। गाइस वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल UD Trend को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे आपको रेड कलर का एक बटन दिख जाएगा सब्सक्राइब का, उसे जरूर दबा दें। उसी के पास में आपको मिल जाएगा एक बेल आइकन, और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूले, क्योंकि जब भी हम एक नई वीडियो अपलोड करेंगे तो उसकी नोटिफिकेशन जो है वो आप तक सबसे पहले पहुंचेगी। सीधे बढ़ेंगे वीडियो में आगे और यहाँ पे आपको बताना चाहूंगा कि अगर आपने इस वीडियो को नहीं देखा है, साल 2021 में निवेश के लिए चुने यह पांच बेहतरीन स्टॉक्स के बारे में हमने यहाँ पे चर्चा की है, तो इस वीडियो को जरूर देख लें। नियरली 5000 लोगों ने इसको देख लिया है और कई लोग इसमें प्रॉफिट भी लेके निकल चुके हैं। अगर आप चाहें तो इस वीडियो को पूरा देख के अभी भी अपॉर्चुनिटी फाइंड आउट कर सकते हैं। बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी अभी है, सही समय है एज अ डिलीवरी में काम करने का, तो इस वीडियो को एक बार जरूर देख ले। चलिए गाइस बढ़ेंगे पहले स्टॉक की ओर और देखेंगे कि कौन सा है पहले नंबर का स्टॉक जिसमें हम देख सकते हैं इंट्राडे अपॉर्चुनिटी। तो पहला स्टॉक गाइस जैसे कि आपके सामने स्क्रीन पे रखा हुआ है, ग्रासिम हमने यहाँ पे सेलेक्ट किया है नंबर फर्स्ट, जो कल के लिए हो सकता है बहुत ही खास। अगर बात करें इंटायर ट्रेंड की तो बहुत ही अच्छा ट्रेंड हमें देखने को मिला है पूरे चार्ट पे। अगर बात करें हम 22 तारीख यानी कि दिसंबर 22 से लेके आज तक यानी कि 5 तारीख 5 जनवरी तक का जो ट्रेंड हमें देखने को मिला है, completely bullish trend guys Grasim में देखने को मिला है। आज के दोनों स्टॉक जो है वो सिमिलर है एक दूसरे को। पहला तो जो है हम बात कर रहे हैं अभी ग्रासिम की, तो ग्रासिम का ट्रेंड मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूं। स्पेशली बात करें हम यहाँ पे एमएससीडी इंडिकेटर व्यू की, तो 10 मिनट चार्ट पे भी हमें एक अच्छा साइन देखने को मिल रहा है। अगर बात करें हम इंटायर टाइम फ्रेम के बेस पे एमएससीडी और आरएसआई की, तो both indicator is showing bullish trend, यानी कि बाइंग सिग्नल जो है वो हमें देखने को मिल रहा है ग्रासिम में। Specially for intraday time frame की यहाँ पे अगर मैं चर्चा करूं तो इंट्राडे टाइम फ्रेम में भी ग्रासिम जो है वो बहुत ही अच्छा साबित हो सकता है। अगर हम बात करें 5 तारीख यानी कि आज के ट्रेंड की, तो एक अच्छा बुलिश ट्रेंड और फिर इंटायर डे प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिला हमें, यानी कि स्टॉक वहीं पे आके रुका है जहां पे आज ओपनिंग दिया था। लेवल सेम है, कल अपॉर्चुनिटी है इस पर्टिकुलर स्टॉक में कि हम इंट्राडे में कुछ अच्छा प्रॉफिट इसमें निकाल सके। गाइस 10 पॉइंट का टारगेट हमने डिसाइड किया है, मैं थोड़ी देर में आपको ले जाऊंगा इसके इंट्राडे सेटअप की ओर। ग्रासिम अपनी वॉच लिस्ट में होना चाहिए कल के लिए। सीधे बढ़ेंगे इसके इंट्राडे सेटअप की ओर और समझेंगे कि कौन से गैप में हमें इसमें कल काम करना है। तो जैसा गाइस आप देख पा रहे हैं यहाँ पे ग्रासिम आपके सामने रखा हुआ है और 960 जो कि करंट मार्केट प्राइस चल रही है उसके बेस पे यहाँ पे समझाने की कोशिश करेंगे। 10 रुपए का टारगेट है, 10 रुपए का यहाँ पे स्टॉप लॉस है, वन is to one जो अपना रिस्क एंड रिवॉर्ड रेशियो है एज यूजुअल लेके चलना है। सिर्फ इंट्राडे के लिए चर्चा हो रही है, जो लोग डिलीवरी के लिए सोच रहे हैं वो स्टॉक में डिलीवरी के साथ भी काम कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे अभी कोई टारगेट शेयर करना नहीं चाहूंगा। अगर आप एज अ शॉर्ट टर्म काम करना चाहते हैं तो ग्रासिम जो है वो डिलीवरी के लिए भी अच्छा साबित हो सकता है। Avoid gap up near target, यहाँ पे मैं ये बिल्कुल नहीं बोलूंगा कि आप इसे अवॉइड करें। गाइस अवॉइड यहाँ पे इसलिए बोला जा रहा है कि सुबह जब मार्केट खुलता है तब तुरंत आपको अवॉइड करना है अगर ये 970 के ऊपर ओपन होता है। और ग्रासिम में पूरी पूरी पॉसिबिलिटीज हैं कि आपको कल 970 के ऊपर या फिर हो सकता है 984 का लेवल जो है वो गैप अप देखने को मिल सकता है। तो हमें वेट करना है इस लेवल का, स्टॉक वापस प्रॉफिट बुकिंग सिनारियो बनाएगा, जैसा कि हमने चार्ट पे आपको बताया है। ग्रासिम में प्रॉफिट बुकिंग सिनारियो हमें देखने को मिला है आज की तारीख में भी, तो हो सकता है कल भी सेम सिनारियो हमें देखने को मिले। तो अगर गैप अप हो जाता है तब हमें इसे जो है वो अवॉइड करना है। गाइस नोट को एक बार रीड जरूर कर ले। और यहाँ पे क्लियर होता है ग्रासिम का एक्सप्लेनेशन। सीधे बढ़ेंगे दूसरे स्टॉक की ओर, ज्यादा टाइम नहीं लेना चाहूंगा आप लोगों का, क्योंकि अभी हम कुछ काम कर रहे हैं दो तीन वीडियो पे, जिसमें एक है स्ट्रेटेजी बेस्ड वीडियो, दूसरा वीडियो है गाइस यहाँ पे जो आने वाला है चैनल पे वो है बेस्ट पेनी स्टॉक फॉर 2021, और वो वीडियो उम्मीद करेंगे कि बहुत ही अच्छा रहेगा लोगों के लिए जो लोग छोटे स्टॉक में पैसा डालना चाहते हैं। तो ये दोनों वीडियो पे काम चल रहा है और डेफिनेटली वीडियो जो है वो इस वीकेंड आपको मिल जाएंगी। गाइज यहाँ पे मैं प्रॉमिस जो करता हूँ और जो वीडियो प्रॉपर अपलोड होती है उसमें कभी-कभी लॉन्ग टाइम भी लग सकता है, तो इसका मतलब ये नहीं है कि हम यहाँ पे अपलोड नहीं करेंगे। आप सिर्फ बने रहिए चैनल के साथ, सब्सक्राइब करके रखिए, बेल आइकन दबाइए ताकि जब भी हम कोई अपलोड करें नई वीडियो तो वो आप तक नोटिफिकेशन आ जाए। ठीक है, यहाँ पे क्लियर होता है ग्रासिम। सीधे बढ़ेंगे दूसरे स्टॉक की ओर और देखेंगे कि कौन सा है दूसरे नंबर का स्टॉक जो कल के लिए हो सकता है खास। तो जैसा गाइस स्क्रीन पे आप देख पा रहे हैं सेकंड नंबर का स्टॉक हमने लिया है माइंडट्री। और माइंडट्री का भी परफॉर्मेंस की अगर हम बात करें पिछले लाइक ईयर एंड से हम बात करें तीस इकतीस तारीख से हमें कंटिन्यूज इसमें ग्रोथ देखने को मिल रही है। लेवल की अगर बात करें तो 1620 से लगा के 1720 के आसपास जो है प्योर हंड्रेड रुपीज की ग्रोथ हमें देखने को मिली है पिछले छह दिनों में। ठीक है, सिक्स डेज में इतनी अच्छी ग्रोथ गाइज हमने क्यों इसमें डिलीवरी नहीं उठाया? बहुत लोगों के दिमाग में ये सोच भी आती होगी जब हम यहाँ पे चार्ट एक्सप्लेनेशन देते हैं। तो गाइज इतना कुछ अगर पता चल जाता है पहले ही तो हम हमेशा प्रॉफिट में रहेंगे, और हमारा काम ये है कि आपको ये सब चीजें पहले बताई जाएं। ठीक है, जो एनालाइज करते हैं चीजों को, जो चीजें यहाँ पे इवेल्युएट होके आपके सामने आती है, प्लीज वीडियो को पूरा देखिए, जो वीडियो में मैं एक्सप्लेन करता हूं उसको समझने की कोशिश करिए। एक टाइम ऐसा भी आएगा कि आप खुद अपने इवेल्युएशन स्किल्स को बढ़ा सकेंगे, जो एनालाइज हम करते हैं उस तरीके से एनालाइज करना सीख जाएंगे, धीरे धीरे चीजें जो है वो बनेंगी गाइस। ठीक है, तो यहाँ पे माइंडट्री का व्यू अगर देखें हम इंटायर सिक्स सेवन डेज का जो हमें ट्रेंड देखने को मिल रहा है वो पूरा बुलिश ट्रेंड है। तो गाइस आज जो माइंडट्री ने हाई बनाया था वो बनाया था 1724 का, और फिर जो क्लोजिंग दी है वो दी है 1715 के आसपास। ठीक है, यानी कि आप देख सकते हैं यहाँ पे सीधा सीधा नाइन पॉइंट का डाउन ट्रेंड देखने को मिला है क्लोजिंग टाइम की अगर हम बात करें तो। गाइस ये नाइन पॉइंट की स्ट्रेंथ हमें कल morning as a gap up देखने को मिल सकती है। उसके बाद भी अपॉर्चुनिटी जो है वो माइंडट्री में बहुत अच्छी है। एज अ डिलीवरी भी अगर मैं बात करूं तो माइंडट्री बहुत अच्छा साबित हो सकता है। अगर आप 40 से 50 रुपए यानी 40-50 रुपीस का टारगेट लेके वन वीक के माइंडसेट के साथ इसमें जा सकते हैं। इंट्राडे की मैं अगर बात करूं गाइस, माइंडट्री के लिए कोई बड़ी बात नहीं है। अगर आप चाहें तो इंट्राडे में 20 रुपए तक का टारगेट जो है वो लेके चल सकते हैं कल के दिन में। माइंडट्री पे आपकी नजर जो है वो कल होनी चाहिए, अपनी वॉच लिस्ट में जरूर रख दें।
सीधे बढ़ेंगे इसके इंट्राडे सेटअप की ओर और समझेंगे कि कौन से गैप में हमें कल इसमें काम करना है। गाइस अगर बात करें इंडिकेटर व्यू की तो अगेन रिपीट करना चाहूंगा, इंडिकेटर व्यू पॉजिटिव है, कंप्लीट बाइंग सिग्नल जो है वो हमें देखने को मिल रहा है। ग्रेसिव माइंड ट्री दोनों ही स्टॉक में, दोनों अपनी वॉच लिस्ट में लगा दें और कल इस पे काम करने को तैयार रहें। तो गाइस जैसे कि आप देख पा रहे हैं स्क्रीन पे माइंड ट्री रखा हुआ है 1315 जो कि करंट मार्केट प्राइस चल रहा है। यहाँ पे अगर टारगेट की बात करें गाइस 15 पॉइंट का टारगेट हमने डिसाइड किया है। आप चाहे तो इसको 20 भी लेके चल सकते हैं, जैसा कि मैंने आपको चार्ट पे भी बताया। अगर स्टॉप लॉस की बात करें तो सेम 15, अगर आप इसको 20 लेके चलते हैं तो स्टॉप लॉस भी आपका 20 होना चाहिए, क्योंकि अपना जो रिस्क एंड रिवॉर्ड रेशो है वो वन इस टू वन के बेस पे रहेगा। सिर्फ इंट्राडे के लिए चर्चा हो रही है, अगर आप चाहें तो इसको एज अ डिलीवरी जो मैं आपको टारगेट वहां पे एक्सप्लेन किया है वो लेके आप चल सकते हैं माइंड ट्री को एज अ डिलीवरी। और यहाँ पे gap up near target for intraday trader जो है वो आपको अगर सीधा 1330 पे खुलता है स्टॉक तो अवॉइड करने की कोशिश करना है in morning time. After 10:30 आपको एक और मौका मिलेगा इसमें एंटर करने का, उस टाइम फ्रेम में आप इसमें एंटर कर सकते हैं। गाइस नोट को रीड एक बार जरूर कर लें और आपको रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि अगर आपने अभी तक हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन नहीं किया है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, टैप करें और उसे ज्वाइन कर ले ताकि लाइव मार्केट में जो है वो आप अपने क्वेश्चन वहां पे पूछ सकते हैं। तो गाइस यहाँ पे दोनों स्टॉक क्लियर है और उम्मीद करेंगे कि कल आप एक अच्छे प्रॉफिटेबल ट्रेड से गुजर पाए। कोई भी डाउट या सुझाव है इस वीडियो को लेके या फिर कोई भी और वीडियो को लेके इस चैनल पे तो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं। वीडियो को लाइक जरूर दे दें क्योंकि आपका लाइक हमें और नई वीडियो डालने के लिए प्रोत्साहन देता है। तो चलिए गाइस मिलते हैं इसके साथ किसी और नई वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखें। Love you all, take care, bye bye.